देखो अभी यूक्रेन और रशिया के बीच में जो border tension चल रहा है उस बीच नाटो बहुत ज़्यादा चर्चा में है क्योंकि नाटो जो है वो यूक्रेन का पक्ष ले रहा है और रशिया से कह रहा है कि आप अपने और यूक्रेन के बीच का जो बॉर्डर है वहाँ पर जो अपनी तरफ मिलिटरी को इतना ज़ादा जमा कर रे हो इससे यूक्रेन को खत्रा मैसूस हो रहा और यूक्रेन को ये लग रहा है कि उस पर हमला हो सकता है ठीक है ये बात बहुत समय से चल रही है तो नाटो ने इस पर बोला है कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए आपको जो अपनी military है उसको वापस लेनी चाहिए लेकिन रशिया भी इस पर मानने को तयार नहीं है रशिया सीधा ये कह रहा है कि ये मेरा side है मैं अपने border में कर रहा ह और OTAN भी कहते है ठीक है ये बना था 4 अप्रेल 1949 को ये एक military alliance है ठीक है कई बार चर्चा में आता है कि ये जो organization है ये military alliance है या नहीं हाँ NATO एक military organization है एक military alliance है जितने भी देश इसमें शामिल है सभी की military एक साथ NATO में मिलकर काम करती है ठीक है NATO का जो headquarter है वो है Brussels, Belgium में इसका membership जो है वो 30 countries के पास है 30 countries NATO की member है जिन में से मैं आपको नाम बता देती हूँ Albania, Belgium, Bulgaria, Canada, Croatia, Czech Republic, Denmark, Estonia, France, Germany, Greece, Hungary, Iceland, Italy, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Montenegro, Netherland, North Macedonia North Macedonia अभी अभी शामिल हुआ है ठीक है नॉर्वे, Poland, Portugal, Romania, Slovakia, Slovenia, Spain, Turkey, UK, United Kingdom, US, America ठीक है सबसे जादा दबदबा इसमें अमेरिका का है क्योंकि अमेरिका की military के बारे में हम सबको पता है बहुत खतरनाक military है ठीक है रशिया इसमें शामिल नहीं है ना ही यूकरेन शामिल है फिर भी NATO जो है वो यूकरेन का पक्ष क्यों ले रहा है क्योंकि इसमें सबसे जादा दबदबा है US का, अमेरिका का और अमेरिका और रशिया के बीच में शुरू से ही tensions है क्योंकि दोनों ही super power है और आपस में लड उसका चेर्मेन है एड्माइरल रॉब बोर ठीक है जाहिर सी बात है ये एक military alliance है तो इनका यही मानना है कि अगर हमारे मतलब जितने भी members हैं 30 members हैं हमारे उपर किसी भी तरीके का attack होता है दूसरी country से जो NATO का member नहीं है तो हम एक साथ मिल कर defend करेंगे एक साथ मिल कर उससे कोई country हमला करती है तो सब कोई साथ में मिल के लड़ेंगे ठीक है नाटो का जो allied command operation है उसका headquarter है mons Belgium में ठीक है बेलजियम में ही है लेकिन mons में है और नाटो का खुद का जो headquarter है main headquarter है वो Belgium के Brussels में है अगर question में ये पूछे कि नाटो को अभी आखरी में किसने join किया है तो नाटो यूक्रेन को aspiring member में से मान रही है मतलब नाटो को ये लगता है कि यूक्रेन बहुत जल्द नाटो में शामिल हो सकता है जाहिर सी बात है military organization है तो कई सारे military intervention नाटो ने किये है ठीक है सबी देशों ने मिलकर अपने troops को कई सारे देशों में peacekeeping force के रूप में भेजा है मतलब शानती बनाने के लिए कई सारे देशों में नाटो ने अपनी military को भेजा है ठीक है और अफगानिस्तान में भी शानती बनाने के लिए नाटो की ही military को भेजा गया था उसके बाद 2004 में इराक में भी नाटो ने अपनी training दी थी इराक की security forces को ठीक है फिर लीबिया की civil war के टाइम पे भी नाटो ने intervention किया था तो ऐसे बहुत सारे देश हैं जो कभी-कभी उनको जरूरत पड़ती है तो वो नाटो से मदद मांगते हैं कई तरह की नाटो की military उनको training भी प्रोवाइड करती है और peace keeping force के तरह भी जाकर वहाँ पर काम करती है ठीक है अब नाटो का structure North Atlantic Council जो है वो नाटो के अंदर एक council है यह ऐसी body है जो की governance प्रोवाइड करती है और इसके पास ही पूरा power होता है नाटो के decisions का ठीक है जो 30 countries नाटो की member है उनके सारे representatives इस council के members होते हैं यह council हर हफते एक बार बैठक करती है बड़े-बड़े decisions लेती है नाटो की policy के बारे में ठीक है और इस council के जो meeting होती है इसको chair करते है नाटो के secretary general और क्योंकि नाटो एक military organization है तो एक military committee भी है नाटो के अंदर यह नाटो की ऐसी body है जिसमें जितने भी member states है उनके chief of defense होते हैं जैसे कि हमारे इंडिया के chief of defense staff थे जनरल विपिन रावत जी वैसे ही हर country के जो भी member states ह उनके chief of defense इसके member होते हैं और North Atlantic Council को वो advice देते है military policy और strategy के बारे में ठीक है North Atlantic Council मैंने आपको अब भी बताया था कि नाटो का एक governing body है उसके बाद नाटो में एक parliamentary assembly भी है जिसको नाटो parliamentary assembly बोलते है यह ऐसी body है जो strategic goals set करती है नाटो के लिए और हर साल दो बार meeting करती है ठीक ठीक है तो यह था नाटो के बारे में देखो अभी कुछ टाइम पहले quad को लेकर भी नाटो के बारे में बात हो रही थी जब quad submit हुआ था चार देशों का होता है quad ठीक है तो उसको भी कहा जा रहा था कि वो भी नाटो की तरक military organization बनता जा रहा है चायना ऐसा कह रहा था लेक है quad की meeting हम normal policies discuss करने के लिए करते हैं तो तभी नाटो चर्चा में था फिलहाल तो हर दिन paper में नाटो के बारे में आ रहा है क्योंकि foreign ministries की कभी-कभी बैठक हो रही है नाटो के और सिर्फ किसलिए हो रही है Russia और Ukraine के border tension के कारण ठीक है नाटो बिलकुल भी चाहता नहीं है कि Russia Ukraine पर invade करे इसलिए नाटो अभी चर्चा में है क्योंकि Russia और Ukraine को लेकर लगातार meeting कर रही है और Russia को बार-बार यही कह रही है कि आप अपने border में इस तरीके से सैनिकों को मत deploy कीजिए उनको थोड़ा पीछे हटाए पर Russia भी मानने को तयार नहीं है तो नाटो के बारे में हमन